हाय फ्रेंड्स, मैं दृष्टि आ गई हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर लेना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पे सेट ज़रूर कर लेना, जिससे इस चैनल पर अपलोड होने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो अगर आप NVDA यूज़ करते हो तो आज की वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप IBM TTS को कैसे download और install कर सकते हो। आप में से बहुत से लोगों को तो पता ही होगा, बट जिनको नहीं पता है, जो बेसिक यूजर्स हैं, उनके लिए मैं बता देती हूँ कि IBM TTS एक NVDA add-on है। अब NVDA add-on क्या होता है? तो नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि add-on मतलब कुछ तो ऐड करना। कुछ एग्जिस्टिंग फीचर्स है, अगर हम उसमें कुछ नया ऐड करते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल, अगर आप वेबसाइट से NVDA को download करके यूज करते हो तब आपको IBM TTS नहीं मिलता। IBM TTS से, से मेरा मतलब है जॉस की आवाज। बट अगर आपने add-on download और install कर लिया तो भले ही आप NVDA यूज कर रहे हो, लेकिन उसमें आप जॉस की आवाज का मजा उठा सकते हो। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ? NVDA add-on के वजह से। मैं आप लोग को एक छोटी सी वार्निंग देना चाहती हूँ कि अगर आप ये add-on यूज करते हो तो इसे अपनी रिस्क पे यूज करना। रिकमेंडेड यही होता है कि हमें सिर्फ वही add-ons यूज करने चाहिए जो ट्रस्टेड सोर्स से है या फिर जो ऑथेंटिक है। इससे मेरा मतलब है कि वो add-ons जो NVDA की ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है। अगर आप उनमें से कोई add-on यूज करते हो तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ये जो add-on है ये NVDA की ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैंने आपको छोटी सी वार्निंग दे दी। तो अभी मैं विंडोज डी प्रेस करके डेस्कटॉप पे जा रही हूँ और मैं अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेती हूँ।
Folder view list. Zoom 7 of 8.
जी प्रेस करूंगी,
G. Google Chrome 8 of 8.
एंटर प्रेस करूंगी।
New tab Google Chrome.
गूगल क्रोम ओपन हो चुका है। मैं यहाँ पे लिख रही हूँ I B M T T S download.
I B M I B M T T T D O N L O A D download.
IBM TTS download Google search Google Chrome IBM TTS download Google search. This site can access your local.
तो जैसे ही मैंने IBM TTS download लिख के एंटर प्रेस किया, मेरे सामने कुछ सर्च रिजल्ट्स आ गए हैं। तो मैं एक बार कंट्रोल होम प्रेस करूँगी और फिर मैं हेडिंग बाय हेडिंग नेविगेट करूँगी। मैं एच प्रेस करूँगी जब तक मुझे सर्च रिजल्ट्स नहीं मिल जाता तब तक।
Click. Navid main IBM TTS for NVDA heading level 3 search results heading level 1.
मैं अभी सर्च रिजल्ट्स पे आ गई, मैं डाउन एरो प्रेस करूँगी
Visited link.
और एक बार down arrow.
Visited link heading level 3 IBM TTS for NVDA.
तो आपने सुन लिया। अभी down arrow
Visited link Blind Help Project.
ये कहाँ पे अवेलेबल है? तो ब्लाइंड हेल्प प्रोजेक्ट पे अवेलेबल। और एक बार डाउन एरो प्रेस करूँगी जिससे आप यूआरएल सुन सको।
Visited link HTTPS slash slash blindhelp.net software IBM T System X IBM TTS down visited link HTTPS slash slash blindhelp.net software IBM TTS.
मैं यहाँ एंटर प्रेस करूँगी जिससे ये जो वेबसाइट है ये ओपन हो जाए, या जो ये जो पेज है ये ओपन हो जाए।
IBM TTS for NVDA Blind Help Project Mon click
मैंने कंट्रोल होम प्रेस किया यहाँ पे और मैं यहाँ पे एच प्रेस करूँगी, फिर से हेडिंग बाय हेडिंग नेविगेट करूँगी जब तक मुझे download नहीं मिल जाता तब तक। मैं एच प्रेस कर रही हूँ
Lights up I P extra require NVDA IBM TTS synthesize install notes reference download heading level 2.
तो मैं download पे पहुंच चुकी हूँ। यहाँ पे मैं के प्रेस करूंगी।
Download IBM TTS original driver always latest version link.
ये वाला हमें नहीं download करना है। मैं और एक बार के प्रेस कर रही हूँ। के मैंने क्यों प्रेस किया? ताकि मैं डायरेक्टली लिंक्स पे जंप कर सकूँ।
Download IBM TTS v23.5.2 packaged with libraries 8.49 MB link.
ये जो पैकेज्ड विथ लाइब्रेरीज है यही वाला download करना है। तो मैं एंटर प्रेस करूंगी जिससे डाउनलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाए।
Downloading IBM TTS v23.5.2 downloaded from blindhelp.net.zip 0% remaining alert download complete. IBM TTS v23.5.2 downloaded from blindhelp.net.zip. Press Shift plus F6 to cycle to the downloads bar area alert.
तो download हो चुका है। अभी ये जो है वो जिप फाइल में download हुआ है, तो हमें पहले इस जिप फाइल को अनजिप करना पड़ेगा, उसके बाद ही हम add-on को install कर सकते हैं। ये तो सिर्फ डाउनलोडिंग प्रोसेस कंप्लीट हुआ है। तो मैं यहाँ पे ये वेबसाइट को बंद कर दूंगी और मैं रन डायलॉग में जाऊंगी, विंडोज आर प्रेस करके वहां पे मैं डाउनलोड्स टाइप करके एंटर प्रेस करूंगी जिससे मेरा डाउनलोड्स फोल्डर ओपन हो जाए।
Desktop list. Run dialog D O N W L A D text desktop downloads.
Items new list today grouping expanded IBM TTS V23.5.2 downloaded from blindhelp.net.zip not selected 1 of 1.
तो ये यही वो जिप फ़ाइल है जो कि अभी download हुई है। तो मैं एक बार स्पेस प्रेस करके इसे सिलेक्ट कर लूँगी।
Space selected.
अभी मैं यहाँ पे एप्लीकेशंस की प्रेस करूँगी। जिनके पास एप्लीकेशंस की नहीं है वो शिफ्ट F10 use कर सकते हैं, शिफ्ट F10 press कर सकते हैं।
Cut T control plus X 1 of 5.
तो एक न्यू मेन्यू ओपन हुआ है। अभी मैं आपको बताती हूँ कि इस फाइल को अनजिप कैसे करना है। तो एक्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन हम ढूंढेंगे यहाँ पे। मैं डाउन एरो प्रेस करूँगी।
Copy C control rename M share F, delete D pop up window open O enter 1 of 12 open with collapse open in new open in new extract all T5 of 12 pin to quick
तो मेरे में जो ऑप्शन है वो एक्सट्रैक्ट ऑल है।
extract all T5 of 12
तो मैं यहाँ एंटर प्रेस कर रही हूँ क्योंकि मुझे इन सब इस फोल्डर को एक्सट्रैक्ट करना है।
Items extract compressed zipped folders. Files will be extracted to this folder. Edit Alt plus F selected C. Users Drish downloads IBM TTS V23.5.2 downloaded from blindhelp.net.
मैं टैब प्रेस करूँगी।
Browse, but show ext, extract button completes the wizard Alt plus E.
मैं जब तक टैब प्रेस किया जब तक मुझे एक्सट्रैक्ट बटन नहीं मिला। मैं एंटर प्रेस कर रही हूँ।
Unavailable. Button. 1 IBM TTS V23.5.2 downloaded from blindhelp.net. Items new list today grouping expanded. IBM TTS V23.5.2 by BHP not selected 1 of 1.
तो ये एक्सट्रैक्ट होके मेरे पास अवेलेबल है। मैं यहाँ एंटर प्रेस करूँगी। एक बार स्पेस प्रेस करती हूँ ताकि सिलेक्ट हो जाए।
Space selected.
अभी एंटर प्रेस करती हूँ।
Items new list today grouping expanded. Read me not selected 1 of 5.
तो यहाँ पे पांच फाइल्स अवेलेबल है इस फोल्डर के अंदर। तो जो NVDA add-on वो फाइल मैं ढूंढूँगी। डाउन एरो प्रेस कर रही हूँ।
Blind help homepage 2 of 5. Get more software 3 of 5. IBM TTS V23.5.2 by BHP.NVDA add-on 4 of 5.
जहाँ पे आपको लास्ट में dot NVDA add-on मिले वो वाले फाइल पे आपको एंटर प्रेस करना है। नाम भी बता ही रहा है वैसे भी वो।
Add-on installation dialog. Are you sure you want to install this add-on? Only install add-ons from trusted sources. Add-on. IBM TTS driver with libraries pre-integrated. Now with auto-update support. 23.5 Yes button Alt plus Y.
तो आपने सुना होगा कि उसने बोला कि वही एड ऑन्स इंस्टॉल करो जो ट्रस्टेड सोर्स से अवेलेबल हो। मैंने टैब प्रेस किया, यहाँ पे येस नो ऐसे ऑप्शंस है, तो मैं येस पे एंटर प्रेस कर रही हूँ जिससे इंस्टॉल हो जाए।
IBM TTS V23 installing add-on dialog restart NVDA dialog changes were made to add-ons. You must restart NVDA for these changes to take effect. Would you like to restart now? Yes button Alt plus Y.
तो उसने पूछा कि NVDA को रिस्टार्ट करना होगा ताकि ये जो हमने चेंजेस किए थे ये हो जाए। तो मैं इसे अभी रिस्टार्ट कर रही हूँ।
Dial IBM T
तो मेरा जो कर्सर था
Downloads items view list today grouping.
वो येस बटन पे ही था, तो मैंने डायरेक्टली एंटर प्रेस किया। अभी यहीं पे रह के मैं इंसर्ट कंट्रोल एस प्रेस करूंगी,
NVDA settings. Dot down.
Sorry Insert control S,
Items view list. Select synthesizer dialog. Synthesizer. Combo box eSpeak NG collapsed Alt plus S.
ठीक है, जिससे सिंथेसाइजर वाली जो सेटिंग है वो ओपन हो गई या सिंथेसाइजर वाला डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। ये इसका शॉर्टकट था। मैं डाउन एरो प्रेस करूंगी, यहाँ मैं एंटर प्रेस करूंगी।
IBM TTS.
Downloads. Items view list. Today grouping expanded. IBM TTSV 23.5. Point.
तो आपने देखा कि IBM TTS अच्छे से काम कर रहा है।
Folder.
तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। मैं आपसे जल्दी ही मिलूंगी किसी न्यू वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। अगर आपके कुछ सजेशंस है या कुछ कमेंट्स है तो आप comment बॉक्स में लिख सकते हो।
Download. IBM. Screen sharing. Screen sharing.
Till then take care, have a nice day.